Good morning to everyone. आज हम डिस्कस करते हैं multiple choice of MS Excel. तो आज का फर्स्ट क्वेश्चन है the shortcut key to create chart in MS Excel. MS Excel में चार्ट को क्रिएट करने के लिए कौन सी शॉर्टकट की अप्लाई करते हैं हम? क्या है एफ, एफ यू इलेवन है, ये हमारा शॉर्टकट की है किसका, चार्ट को क्रिएट करने के लिए। और एफ फाइव है ये किसके लिए है, ये रिफ्रेश के लिए, रिफ्रेश और go to the dialogue box के लिए, गो टू डायलॉग बॉक्स के लिए एफ फाइव का इस्तेमाल करते हैं, डायलॉग बॉक्स। और एफ टू, एफ टू है एडिट के लिए इस्तेमाल करते हैं। और एफ सेवन ये स्पेल चेक करने के लिए, स्पेल चेक करने के लिए एफ जो फंक्शनिंग की हमारी क्या है, एफ वन से लेके एफ ट्वेल्व तक हमारी फंक्शनिंग की है। Which combination keys will help you select entire rows of the active cell? Active cell के entire rows को select करने के लिए वो को किसकी मदद से हम इसको select कर सकते हैं, किसकी हेल्प ले सकते हैं, कौन सी की की हेल्प ले सकते हैं जिससे हमारे जो एक्टिव सेल की एंटायर रो है उसको सिलेक्ट करने के लिए। तो कौन सा है, शिफ्ट प्लस स्पेस बार। जो शिफ्ट प्लस स्पेस बार हम जो प्रेस करेंगे, जो एक्टिव सेल की एंटायर रो है वो सिलेक्ट हो जाएँगी। Which combination keys will help you select entire column of the active cell? Active cell के entire column को select करने के लिए कौन सी की की मदद से हम कर सकते हैं? तो को क्या है वो, control plus space bar. Control plus जब स्पेस बार कर, प्रेस करेंगे हम, जो एक्टिव सेल की जो एंटायर कॉलम है वो सिलेक्ट हो जाएँगे। A array of cell is called, जो एरी है सेल का उसको क्या कहते हैं हम, ये है शीट या वर्क शीट। जो एरी है cell is called a sheet और work sheet. Dash dash is a cell boundary that specify which cell is active at that moment. वो कौन सी ऐसी चीज है जिससे हमें पता चलता है इस समय जो कौन सा सेल एक्टिवेट है। तो क्या है, जो सेल पॉइंटर है, जो सेल पॉइंटर है जो हमें बताता है सेल पॉइंटर के बीच जो भी बाउंड्री जो रहती है हमारे उसके बीच जो एक्टिव सेल है पता चलता है। जो सेल पॉइंटर से बाउंड्री है इसके बीच हमें पता चलता है ये सेल हमारा एक्टिव है, इसको पता है cell boundary.
Dash dash are the graphic and pictorial representation of worksheet. वो कौन सा है? चार्ट। जो चार्ट है ग्राफिक एंड पिक्चरियली रिप्रेजेंट कर सकते हैं वर्कशीट डाटा को। वर्कशीट डाटा को जो डाटा को हम रिप्रेजेंट करना है तो किसकी मदद से कर सकते हैं हम? चार्ट की मदद से। जो डाटा है वो ग्राफिकल हो सकता है और पिक्चोरियल हो सकता है। A cell in which you currently working is referred है। वो सेल जिसमें आप करंटली काम कर रहे होते हैं वो सेल क्या कहता है? फर्स्ट सेल है, होता है, होम सेल होता है या क्या है? एक्टिव सेल होता है। तो वो कौन सा सेल होता है? एक्टिव सेल, जिसमें आप करंटली वर्क करते, कर रहे होते हैं वो हमारा एक्टिव सेल रहता है। Which of the following can be use to insert new worksheet. इसमें से कौन सा ऐसा ऑप्शन है जो हमें न्यू वर्कशीट को इंसर्ट करने के लिए हेल्प करता है, उसका जो शॉर्टकट की है तो क्या है? Alt plus shift plus F one. Alt plus shift plus F one जब हम प्रेस करते हैं एक साथ में तो हमारा जो इंसर्ट होता है न्यू वर्कशीट। और अगर हमें वर्कशीट डिलीट करने का शॉर्टकट की क्या है, वर्कशीट को डिलीट करने का शॉर्टकट की क्या है? Control plus shift plus F eleven. ये हमारा क्या है? वर्कशीट को डिलीट करने का शॉर्टकट की है। Which of the following can be use to select all content in the cell. वो कौन सी शॉर्टकट की है जिसकी मदद से हम जो वर्कशीट में सब कंटेंट है उसको सिलेक्ट कर सकते हैं? तो कंट्रोल प्लस ए, जो कंट्रोल प्लस ए हम प्रेस करते हैं जो, जो भी हमारा कंटेंट है उसको सिलेक्ट कर सकते हैं पूरा का पूरा। Which is use to open the Excel formula windows. वो कौन सी शॉर्टकट की है जिससे हम क्या कर सकते हैं? फार्मूला ओपन कर सकते हैं। एक्सेल का फार्मूला को ओपन करने के लिए विंडोज में शॉर्टकट की का इस्तेमाल करते हैं, वो कौन सी है? शिफ्ट प्लस एफ थ्री। जो शिफ्ट प्लस एफ थ्री हम प्रेस करते हैं जो हमारा फार्मूला होता है एम एस एक्सेल में उसको ओपन करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। The shortcut key to repeat last action in M S Excel. M S Excel में जो लास्ट एक्शन को रिपीट करने के लिए कौन सी फंक्शनिंग की का इस्तेमाल करते हैं, तो क्या है? एफ फोर। जो एफ फोर हमें जब प्रेस करते हैं जो लास्ट हमारी कमांड रहती है उसको हम रिपीट कर सकते हैं। How are the data organise in a spreadsheet. जो स्प्रेडशीट में है डाटा कैसे ऑर्गेनाइज होता है, कैसे होता है? रोज और कॉलम में। रोज और कॉलम में ही ऑर्गेनाइज कर सकते हैं हम स्प्रेडशीट में डाटा को। आंसर हमारा रहा D. In M S Excel charts are create using which option. M S Excel में चार्ट को क्रिएट करने के लिए कौन से ऑप्शन में जाना पड़ता है? तो चार्ट वाई यार्ड। जो चार्ट वाई यार्ड है इसके थ्रू ही हम चार्ट को क्रिएट कर सकते हैं एम एस एक्सेल में।
All of the following terms are related to spreadsheet software except, जो दिए गए ऑप्शन है इसमें सब, सब एक साथ से किसके साथ स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर के साथ रिलेटेड है, ए को छोड़ के। तो क्या ए को कौन सा छोड़ना है? जो वर्कशीट है ये स्प्रेडशीट का ही पार्ट है, फार्मूला और सेल ये सब है। वायरस डिटेक्शन ये इसका स्प्रेडशीट के संबंधित नहीं है। तो answer is D. Which function displays rows data in a column और कॉलम डाटा इन ए रो। वो कौन सा ऐ-, ऐसा फंक्शन है जो हमें रोज का डाटा कॉलम में और कॉलम का डाटा रो में डिस्प्ले करने के लिए इस्तेमाल करते हैं, वो कहाँ है? ट्रांसपोज में। जब ट्रांसपोज में हम जाते हैं तो हम इसको डिस्प्ले कर सकते हैं रोज का डाटा कॉलम में और कॉलम का डाटा रोज में। कौन से फंक्शन में जाना हमें? ट्रांसपोज में। Macros are executed from the dash dash menu. जो मैक्रोज है इसको एग्जीक्यूट करने के लिए कहाँ से जाना पड़ता है हमें? कहाँ है? व्यू में। व्यू में जाने के बाद जो मैक्रोज है उसको एग्जीक्यूट कर सकते हैं, संचालित कर सकते हैं। Comment put in a cell are called, जो कमेंट है सेल में उसको क्या कहते हैं हम? Cell tip. Concatenation of a cell can be done using, जो कंकैटिनेशन का टेक्स्ट का करना है तो हमें क्या इस्तेमाल करते हैं? श्रृंखलाबद्ध तरीके से हम जो टेक्स्ट को करना है तो क्या करना है? एम्परसेंड। एम्परसेंड का सिंबल जो है, एंड का सिंबल है, इसको बोलते हैं एम्परसेंड। तो आंसर है इसकी मदद से हम कंकैटिनेशन कर सकते हैं टेक्स्ट का। तो आंसर हमारा D. How do you rearrange the data in ascending और डिसेंडिंग ऑर्डर। हम कैसे रीअरेंज कर सकते हैं डाटा को इंक्रीजिंग ऑर्डर और डिक्रीजिंग ऑर्डर में? तो क्या है, कैसे कर सकते हैं? डाटा चार्ट में। डाटा चार्ट में जाने के बाद हम इसको रीअरेंज कर सकते हैं डाटा को असेंडिंग ऑर्डर में या डिसेंडिंग ऑर्डर में। तो कहाँ जाना है? डाटा चार्ट में। To return the remainder after number is divisible by a divisor in Excel we use the function. वो कौन सा फंक्शन हम इस्तेमाल करते हैं जब हम कोई नंबर को डिवाइड करते हैं तो नीचे रिमाइंडर बच जाता है। तो कौन से रिटर्न करने के लिए हमें कौन से फंक्शन में जाना है? M O D. A value used in a formula that does not change is called. ऐसी कोई वैल्यू जो फार्मूला में चेंज नहीं होती है उसको क्या कहते हैं हम? Constant. Answer is A. If you like this video please subscribe my channel. Thanks for watching.